हेलो एवरीवन, जय हिंद। आज है 21 जुलाई और आज की इस वीडियो में हम 21 जुलाई से बनने वाले करंट अफेयर के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करने वाले हैं। जैसा कि डेली रिवीजन कर लेते हैं, तो आज भी हम रिवीजन करेंगे कि 20 जून को हमने क्या पढ़ा था। आईएनएस सिंधु ध्वज है ना, इसे अभी हाल ही में 35 साल सर्विस देने के बाद सेवा मुक्त कर दिया गया है। नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के जो नए एमडी और सीईओ बने हैं, ये बने हैं आशीष कुमार चौहान। और कल मैंने आप लोगों को नेशनल स्टॉक एक्सचेंज और बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज ये दोनों ही चीजें एक्सप्लेन करके समझा दी थी। फिर हमने डिस्कस किया था कि ला गणेशन ये अब एडिशनल चार्ज संभाल रहे हैं पश्चिम बंगाल का, क्योंकि पश्चिम बंगाल के जो राज्यपाल थे जगदीप धनखड़, इनकी जो नियुक्ति है ये वाइस प्रेसिडेंट के उम्मीदवार के तौर पर की गई है। फिर हमने डिस्कस किया था कि नागरिकों को, सॉरी, एक नेल्सन मंडेला दिवस 18 जुलाई को मनाया गया। नागरिकों को बेहतर फैसिलिटी प्रोवाइड कराने के लिए ई एफ I R सेवा उत्तराखंड ने शुरू की है। प्रवासियों के लिए दुनिया का बेस्ट देश बना है मैक्सिको, जो कि नॉर्थ अमेरिका में स्थित है। और वर्ल्ड एथलेटिक्स में पुरुषों की लंबी कूद में फाइनल में क्वालिफाई करने वाले पहले भारतीय मुरली श्रीशंकर बने हैं। सर्बिया में आयोजित पैरासिस ओपन शतरंज टूर्नामेंट जीता है आर प्रज्ञानंद ने। इकतालीसवां विला डी बेनास्क इंटरनेशनल शतरंज ओपन टूर्नामेंट अरविंद चिदम्बरम ने जीता है। और एससीओ की पहली सांस्कृतिक पर्यटन राजधानी ये वाराणसी यानी कि बनारस को चुना गया है। ये हम लोगों ने कल पढ़ लिया था। आज का ये जो हमारा पहला और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बना है ये केवीआईसी खादी एवं ग्राम उद्योग आयोग से रिलेटेड है। इसके जो अध्यक्ष हैं अभी हाल ही में बन गए हैं मनोज कुमार, और इन्होंने स्थान लिया है विनय कुमार सक्सेना का। अब विनय कुमार सक्सेना नाम सुन के आप लोगों को कुछ याद आ रहा होगा। देखिए, दिल्ली के उपराज्यपाल अभी तक कौन थे? अनिल बैजल। अनिल बैजल ने अपने पद से इस्तीफा दिया, जिसके बाद से अब दिल्ली के जो नए एलजी बने हैं ये बन गए हैं विनय कुमार सक्सेना। तो इनका नाम आप यहाँ से रिलेट कर सकते हो। केवीआईसी की स्थापना 1956 में हुई, मुंबई महाराष्ट्र में हेडक्वार्टर हो जाएगा। इसी केवीआईसी के द्वारा भारत का पहला सिल्क प्रोसेसिंग प्लांट, मैं यहाँ लिख भी देती हूँ, भारत का पहला सिल्क प्रोसेसिंग प्लांट है जो ये गुजरात के सुरेंद्र नगर में स्थापित किया गया था। इसके अलावा खादी एवं ग्राम उद्योग आयोग, अच्छा यहाँ से आप बिहार खादी का रिलेट कर सकते हो। बिहार खादी के वैसे पहले तो ब्रांड एम्बेसडर अभिनेता पंकज त्रिपाठी को बनाया गया था, लेकिन इसके बाद फिर जो मनोज तिवारी है, पॉलिटिशियन है और भोजपुरी सिंगर भी हैं, इन्हें बिहार खादी का ब्रांड एम्बेसडर बना दिया गया था, जिसके कारण ये चर्चे में भी आए थे। अब देखो यहाँ अपॉइंटमेंट का डिस्कशन आया है, तो कुछ ऑप्शन मैंने सेट किए हैं जो कि आप अपॉइंटमेंट से रिलेटेड मतलब यहाँ कनेक्ट कर सकते हैं।
और तीन ऑप्शन के अलावा भी काफी सारी चीजें मैंने इसमें ऐड करी हैं, जैसे कि सामंत कुमार गोयल, ये अभी हाल ही में भारत की जो खुफिया एजेंसी है research and analysis wing raw के दोबारा से अध्यक्ष बन गए हैं, जबकि इंटेलिजेंस ब्यूरो के बने हैं तपन कुमार डेका। नीति आयोग के उपाध्यक्ष वैसे पहले राजीव कुमार थे, लेकिन अब जो उपाध्यक्ष बन गए हैं ये बन गए हैं सुमन बेरी। जबकि नीति आयोग के सीईओ की मैं बात करूं, सीईओ पहले अमिताभ कांत थे, लेकिन अब कौन बने हैं? अब बन गए हैं परमेश्वरन अय्यर। ये भी कुछ दिन पहले ही मैंने आप लोगों को वैसे पढ़ाया है। कल मैंने बताया था कि नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के जो एमडी सीईओ बने हैं ये बने हैं आशीष कुमार चौहान, जबकि बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के जो अध्यक्ष एस एस मुंद्रा कुछ समय पहले ही बनाए गए। नेशनल स्टॉक एक्सचेंज हो गया, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज हो गया। अब यदि हम बात करें सेबी की, security and exchange board of India की, तो माधुरी पुरी बुच ये इसकी अध्यक्ष बन गई हैं। इसके अलावा कुछ अंतर्राष्ट्रीय नियुक्तियां हुई हैं, जैसे कि ट्विटर के जो सीईओ है ये भारतीय मूल के बने हैं पराग अग्रवाल। माइक्रोसॉफ्ट के जो सीईओ हैं ये आप जानते ही हैं कौन हो जाएंगे, सत्या नडेला हो जाएंगे। इसके अलावा जो गूगल के सीईओ हैं ये भी भारतीय मूल के हैं, सुंदर पिचाई हो जाएंगे। आईबीएम के अरविंद कृष्ण हैं, ये भी भारतीय मूल के हो जाएंगे। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। आईएसएसएफ, आईएसएसएफ यानी कि इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट फेडरेशन, इसके जो वर्ल्ड कप रहा था, वर्ल्ड कप 2022, तो पुरुषों के स्कीट स्पर्धा में गोल्ड जीतने वाले पहले भारतीय ये कौन बने हैं? पहले भारतीय निशानेबाज। अभी हाल ही में मैराज अहमद खान है जो जो कि स्कीट स्पर्धा में गोल्ड जीतने वाले पहले भारतीय निशानेबाज बन गए हैं। इन्होंने फाइनल में 40 में से 37 हिट रिकॉर्ड के साथ गोल्ड मेडल अपने नाम किया है। अब यहाँ बात की जा रही है इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट फेडरेशन की, तो इसकी जो स्थापना है ना <clears throat> ये की गई थी 1907 में, 1907 में। इसके हेडक्वार्टर की यदि मैं बात करूं तो ये हो जाएगा म्यूनिख जर्मनी में। और इसके जो हेड हैं यानी कि इसके जो प्रेसिडेंट प्रेजेंट टाइम में हो जाएंगे ये हो जाएंगे व्लादिमीर लिसिन। ठीक है, तो आप चाहे तो हेड का भी नाम याद रख सकते हैं, पूछ लिया जाता है कभी एग्जाम में। अब बात की जा रही है पहले भारतीय की, तो आप अदर ऑप्शन को इसमें रिलेट कर सकते हो। जैसे कि कल मैंने आप लोगों को बताया था मुरली श्री शंकर से रिलेटेड क्या फैक्ट बताया था कि वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप जो कि कहाँ चल रही है, अमेरिका में, इसमें पुरुषों के लॉन्ग जंप में फाइनल में पहुंचने वाले पहले भारतीय ये बने हैं मुरली श्री शंकर। और बैकग्राउंड में आप लोगों को मेरे भतीजी की रोने की आवाज सुनाई दे रही होगी या चिल्लाने की, बहुत शांत कराया है उसको, तब भी पता नहीं रिकॉर्डिंग के टाइम में उसकी आवाज इस समय आ रही है। और ज्यादा नहीं है, 11 महीने की है वो, तो अब क्या करें, बच्ची है, थोड़ा सा मैनेज करेंगे आप। अभिनव बिंद्रा की यदि मैं बात करूं तो अभिनव बिंद्रा से आप ये रिलेट कर सकते हो कि व्यक्तिगत मतलब ओलंपिक में व्यक्तिगत स्पर्धा में गोल्ड जीतने वाले पहले भारतीय ये बने थे अभिनव बिंद्रा। 2008 में इन्होंने 10 मीटर की एयर राइफल पिस्टल प्रतियोगिता में भारत को गोल्ड दिलाया था। सौरभ चौधरी की यदि मैं बात करूं तो इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट फेडरेशन अभी जो मेंस वर्ल्ड कप हुआ था तो इसमें भी इन्होंने 10 मीटर की एयर राइफल पिस्टल प्रतियोगिता में गोल्ड दिलाया था भारत को, ये इसी साल की है। अब अगला प्रश्न है एफ I H यानी कि इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन, इसके द्वारा जो वुमेन्स वर्ल्ड कप 2022 रहा इसमें ये खिताब किसने जीत लिया है? तो अभी हाल ही में जो नीदरलैंड है, नीदरलैंड ने F I H women world cup ये अपने नाम कर लिया है। और नीदरलैंड ने हराया किसे है? तो नीदरलैंड ने फाइनल में अर्जेंटीना को हरा करके वुमेन्स यानी कि हॉकी वुमेन्स वर्ल्ड कप का खिताब अपने नाम किया है। भारत इस वर्ल्ड कप में नौवें स्थान पर रहा। इसका पंद्रहवां संस्करण था जो कि स्पेन और नीदरलैंड में आयोजित किया गया था। सबसे पहले हम इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन के बारे में जान लेते हैं। इसकी जो स्थापना है ना ये की गई थी 1924 में और हेड हेडक्वार्टर इसका लॉजन स्विट्जरलैंड में हो जाएगा। और प्रेजेंट टाइम में इसके सीईओ कौन है? देखो वैसे तो नरिंदर बत्रा का नाम आप लोगों को याद होगा क्योंकि नरिंदर बत्रा ये इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन के अध्यक्ष रह चुके हैं। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक ओलंपिक का भी हेडक्वार्टर यही है, इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी का भी हेडक्वार्टर यही हो जाएगा। वैसे जो सैफ अहमद है ना, इन्हें एक्टिंग प्रेसिडेंट यहाँ का नियुक्त किया गया था। एफआईएच से तो रिलेटेड काफी बातें वैसे मैं आपको बताते ही रहती हूँ, जैसे कि ये वुमेन्स वर्ल्ड कप की बात हुई, जो मेंस वर्ल्ड कप है F I H men's world cup जो कि नेक्स्ट ईयर होना है 2023 में, तो ये भारत में आयोजित किया जाएगा। भारत में ओडिशा के दो शहरों में, एक तो भुवनेश्वर, दूसरा राउरकेला में आयोजित किया जाएगा। ठीक है, और राउरकेला में ही आप रिलेट कर सकते हो, भारत का सबसे बड़ा hockey stadium Birsa Munda stadium ये बन करके तैयार है, जो कि 20,000 लोगों की बैठक क्षमता वाला भारत का पहला स्टेडियम हो जाएगा। अब इस प्रतियोगिता का आयोजन नीदरलैंड और स्पेन में किया गया है, तो ये देखो ये है नीदरलैंड की लोकेशन और ये हो जाएगा आपका स्पेन। स्पेन और नीदरलैंड पास पास ही है। तो नीदरलैंड की कैपिटल वैसे एम्स्टर्डम है, करेंसी यूरो हो जाएगी। और नीदरलैंड से आप क्या रिलेट कर सकते हो, हाल ही के दिनों में कुछ ब्रिज हम लोगों ने नीदरलैंड से रिलेट करके पढ़ा था, कुछ याद आ रहा है? देखिए दुनिया का पहला three D printed steel bridge ये नीदरलैंड में स्थापित किया गया था। ठीक है, अब यदि मैं बात करूं स्पेन की तो कैपिटल ऑफ स्पेन क्या हो जाएगी? ये हो जाएगी मैड्रिड। स्पेन की कैपिटल मैड्रिड, करेंसी यूरो हो जाएगी। ठीक है, और फिर अब यहाँ आयोजक स्थल की बात की जा रही है या विनर की हम बात करें तो अभी हाल ही में ICC men's world cup, sorry women's world cup हो गई, आईसीसी वुमेन्स वर्ल्ड कप 2022 जो कि न्यूजीलैंड में आयोजित किया गया, विजेता इसका रहा था ऑस्ट्रेलिया।
फिर यदि मैं बात करूं भारत का, तो मैंने बता ही दिया है भारत किस मामले में विजेता रहा है, तो साउथ एशियन फुटबॉल फेडरेशन जो सैफ कप है ना, ये भारत ने आठवीं बार अपने नाम किया था। अर्जेंटीना जो कि साउथ अमेरिका का देश है, तो लियोनल मेसी की अगुवाई में अर्जेंटीना ने कोपा अमेरिका खिताब अपने नाम कर लिया था। अगला प्रश्न है, विश्व शतरंज दिवस कब मनाया जाता है? तो हर साल 20 जुलाई को मनाया जाता है विश्व शतरंज दिवस, क्योंकि इसी दिन अंतर्राष्ट्रीय शतरंज महासंघ की स्थापना की गई थी 1924 में। स्थापना तो वैसे फ्रांस में की गई थी, फ्रांस की राजधानी पेरिस में, लेकिन वर्तमान में इसका जो हेडक्वार्टर है लॉजन स्विट्जरलैंड में हो जाएगा। अर्कडी ड्योकोरविच इसके हो जाएंगे अध्यक्ष। अब शतरंज से रिलेटेड कुछ बातें यहाँ हम डिस्कस कर लेते हैं, जैसे कि भारत के चौहत्तरवें ग्रैंड मास्टर ये कौन बने हैं? राहुल श्रीवास्तव बने हैं। वैसे भारत के पहले ग्रैंड मास्टर कौन थे? ये विश्वनाथन आनंद थे। दुनिया के सबसे युवा ग्रैंड मास्टर ये अभिमन्यु मिश्रा हैं। और वैसे कल मैंने आप लोगों को बताया था कि सर्बिया में आयोजित पैरासिन ओपन शतरंज शतरंज टूर्नामेंट में जो आर प्रज्ञानंद है, इन्होंने ये विजेता रहे थे, ये मैंने कल पढ़ा दिया था, अभी रिवीजन में आप लोगों को रिपीट भी कराया है इस क्लास के स्टार्टिंग में, ठीक है। तो चौहत्तरवें ग्रैंड मास्टर याद रख लेना है, पहले मैंने बता ही दिया है। और फिर इसके अलावा अदर ऑप्शन की यदि मैं बात करूं तो अंतर्राष्ट्रीय न्याय दिवस ये आपका मनाया गया 17 जुलाई को। नेल्सन मंडेला जो कि साउथ अफ्रीका के पहले अश्वेत राष्ट्रपति थे, इनकी स्मृति में नेल्सन मंडेला दिवस 18 जुलाई को, और मलाला जो कि पाकिस्तानी है, मलाला दिवस इनकी स्मृति में मनाया जाता है 12 जुलाई को। अगला प्रश्न है, किस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म ने हाल ही में अनमेंशनिंग फीचर लॉन्च किया है? तो अभी हाल ही में ये जो अनमेंशनिंग फीचर है ये ट्विटर के द्वारा लॉन्च किया गया है। अब देखिए, आप कोई भी कमेंट करते हैं, इंस्टाग्राम चलाते हैं, आप ट्विटर चलाते हैं, बहुत सारी चीजें चलाते होंगे सोशल मीडिया में, तो मेंशन करने का ऑप्शन आता है ना कि आप किसी को टैग कर सकते हो, मेंशन कर सकते हो। तो अभी क्या है, ट्विटर ने अनमेंशनिंग फीचर लॉन्च कर दिया है। मतलब कि यदि किसी पोस्ट में या किसी, ये देखिए आप लोगों को इस इमेज से समझ आ रहा होगा कि सूजी नाम के किसी व्यक्ति ने आ, क्या लिखा है यहाँ, रोड रिसर्फर करके किसी व्यक्ति को यहाँ टैग किया है। अब ये जो व्यक्ति चाहता है कि मैं इसके इस कमेंट से अनमेंशन हो जाऊं, है ना, तो ये इजीली इससे एग्जिट हो सकता है। मतलब कि अनमेंशनिंग फीचर इसके द्वारा लॉन्च कर दिया गया है। किसी भी तरह की अवांछनीय बातचीत होती है तो लोगों के बीच में शांति स्थापित करने के लिए ये जो है अनमेंशनिंग फीचर लॉन्च कर दिया है। किसने? ट्विटर ने लॉन्च कर दिया है, ठीक है। मतलब किसी भी बातचीत से आप खुद को हटा सकते हैं, सीधा सा मतलब है। ट्विटर से रिलेटेड अभी हाल ही में क्या क्या चीजें चर्चे में थी, देखो चवालीस बिलियन डॉलर का समझौता याद आ, आ ही गया होगा आप लोगों को, जो कि एलन मस्क करने जा रहे थे ट्विटर के साथ, ये रद्द हो गया। और अभी स्टार्टिंग में ही मैंने आप लोगों को बता दिया पराग अग्रवाल के बारे में। पराग अग्रवाल ये भार, भारत के तो हैं, लेकिन ये ट्विटर के सीईओ बनाए गए हैं। और भारत का ट्विटर यदि आपसे पूछा जाए, हालांकि काफी बार ये मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ, भारत का ट्विटर किसे कहा जाता है, तो ये कू मोबाइल एप्लीकेशन को कहा जाता है।
फेसबुक के बारे में यदि मैं बात करूं तो ये इसका जो परिवर्तित नाम है मेटा है। मेटा जो कि ग्रीक भाषा का शब्द हो जाएगा। इसके भी द्वारा एक पहल शुरू की गई थी, report it don't share it, ठीक है, ये आप लोगों को याद रख लेना है। इंस्टाग्राम के बारे में यदि मैं बात करूं, इंस्टाग्राम हालांकि आप लोग बहुत ज्यादा चलाते होंगे और बहुत ज्यादा चलाने के कारण ही इंस्टाग्राम ने एक अभियान चलाया था, टेक अ ब्रेक अभियान। और गूगल के बारे में यदि मैं बात करूं तो पूरी दुनिया का सबसे बड़ा डेटा सेंटर ये गूगल का ही है, ये आप लोगों को मालूम है। और गूगल ने कुछ समय पहले ही woman will woman will web platform ये लॉन्च किया था, जिसके कारण ये चर्चे में आया था। हालांकि करंट अफेयर में शायद मैंने आप लोगों को ये पढ़ाया भी था। अगला प्रश्न है, किस राज्य में पहली बार आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस संचालित डिजिटल लोक अदालत की शुरुआत की गई है? तो क्या आप मशीनों के जरिए न्याय हो सकेगा? यह आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कहने का क्या मतलब है? देखो, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मतलब कि हिंदी में यदि आप कहोगे तो कृत्रिम बुद्धिमत्ता, यानी कि मशीनों में इंसानों जैसे सोचने समझने की क्षमता विकसित करना ही आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कहलाता है। और भारत में जिस हिसाब से केस पेंडिंग है ना, मतलब कि अभी रिसेंटली देखा गया था कि भारत में जो सबसे पुराना मामला था, 108 साल पुराना मामला, ये अभी अभी सुलझाया गया है। आप समझ सकते हैं 160 साल पुराना मामला विचार विमर्श के बाद अभी हाल ही में बिहार की एक जिला अदालत ने समझाया। तो बढ़ते केसेस, मतलब कि नीति आयोग ने अभी एक रिपोर्ट जारी की थी कि भारत में अब तक हर मामले सुलझाने में 324 साल लग जाएंगे, इतने केसेस पेंडिंग है। रिसर्च ये कहती है कि हर महीने 50 लाख से 4 करोड़ कानूनी मुद्दे उठते हैं, लेकिन उनमें केवल 75 और 95% के बीच अदालत में समाप्त हो पाते हैं। 75 और 95 ये रेशियो है कि 75% से 95% के बीच ही अदालत में समाप्त हो पाते हैं। तो जिस हिसाब से केस पेंडिंग है, जल्द इसकी कार्रवाई हो सके और लोगों को न्याय भी मिल सके, इसलिए डिजिटल लोक अदालत की शुरुआत ये की गई है राजस्थान के द्वारा। राजस्थान जो कि एरिया वाइज भारत का सबसे बड़ा राज्य हो जाएगा, इसकी राजधानी जयपुर हो जाएगी और जयपुर में दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा स्टेडियम बनने जा रहा है। सबसे बड़ा स्टेडियम गुजरात के अहमदाबाद में, दूसरा सबसे बड़ा स्टेडियम ऑस्ट्रेलिया के मेलबर्न में और तीसरा बन रहा है जयपुर में। यहाँ से आप ये भी रिलेट कर सकते हो कि भारत का दूसरा world class railway station, world class railway station ये जयपुर में बनने जा रहा है। पहला वर्ल्ड क्लास रेलवे स्टेशन ये भोपाल में बनकर के तैयार हो चुका है, कमलापति रेलवे स्टेशन। जो राजस्थान है इसे एनर्जी कंजर्वेशन के क्षेत्र में सर्वश्रेष्ठ राज्य का दर्जा मिल चुका है। कुछ नेशनल पार्क जो कि आप यहाँ से रिलेट कर सकते हो, एक तो सरिस्का हो गया, सरिस्का हो गया, रण रणथंभौर हो गया, इसके अलावा केवला देव हो गया। केवला देव को आप इंपॉर्टेंट मार्क करेंगे जो कि यहाँ के भरतपुर जिले में स्थित है। जो केवला देव नेशनल पार्क है ना, ये अफ्रीका की बोमा टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करने वाला भारत का पहला नेशनल पार्क बना था। अब यहाँ की बोमा टेक्नोलॉजी में आप लोगों को अच्छे से समझा चुकी हूँ। चिरंजीवी स्वास्थ्य योजना ये राजस्थान सरकार ही लेकर के आई थी, यहाँ की सबसे बड़ी स्वास्थ्य योजना है। स्वास्थ्य से याद आया है, राइट टू हेल्थ बिल लाने वाला भारत का पहला राज्य ये राजस्थान है। और L route server, L route server प्राप्त करने वाला भारत का पहला राज्य ये भी राजस्थान हो जाएगा। अब मैंने आप लोगों को हमेशा कहा है कि जितना डिफिकल्ट आप लोगों के लिए क्वेश्चन रखना नहीं होता, उससे कहीं ज्यादा डिफिकल्ट होता है आप लोगों के लिए ऑप्शन सेट करना। जैसे कि ये क्वेश्चन है कि डिजिटल लोक अदालत कहाँ शुरू की गई, राइट आंसर इसका राजस्थान है। अब बाकी के तीन ऑप्शन मैं कैसे सेट करूं जो कि आप हाई कोर्ट या अदालत से रिलेट कर सको, दिमाग तो लगता है ना, इसलिए मैं कहती हूँ थोड़ी वैल्यू किया करें इस चीज की, इसलिए मेरा कंटेंट आप लोगों को औरों से थोड़ा अलग लगता होगा। मतलब ये तारीफ नहीं कर रही हूँ मैं खुद की, ये आप खुद कमेंट में बताते हैं, ठीक है, अदर वे में मत लीजिएगा। केरल को आप कैसे रिलेट कर सकते हो जो कि हाई कोर्ट या इसी तरह से कुछ हमने हम लोगों ने पढ़ा था। केरल जो है ये डिजिटल हाई कोर्ट वाला भारत का पहला राज्य है। गुजरात डिजिटल नहीं, आप यहाँ पेपरलेस कह सकते हैं, पेपरलेस या डिजिटल एक ही बात है, आ, पेपर का इस्तेमाल यहाँ नहीं किया जाएगा। गुजरात ये किस मामले में टॉप पर था, तो गुजरात को आप ऐसे रिलेट कर सकते हो कि इंपॉर्टेंट केसेस की लाइव स्ट्रीमिंग करने वाला, यूट्यूब पर लाइव स्ट्रीमिंग करने वाला पहला हाई कोर्ट ये गुजरात हाई कोर्ट था, जबकि वर्चुअल कोर्ट का आयोजन करने वाला पहला हाई कोर्ट था उत्तर प्रदेश का इलाहाबाद हाई कोर्ट। ये भी याद रखना कि उत्तर प्रदेश में जो इलाहाबाद है इसका नाम बदल करके प्रयागराज जरूर किया गया है, लेकिन हाई कोर्ट को अभी भी इलाहाबाद हाई कोर्ट के नाम से जाना जाता है। अभी हाल ही में जो प्रसिद्ध खिलाड़ी हैं इन्होंने राज्यसभा की सदस्यता ले ली है, नाम क्या है, तो इनका नाम है पीटी उषा, उड़न परी पीटी उषा। अभी 20 जुलाई को ही इन्होंने राज्यसभा की सदस्यता ली है और इन्हें शपथ दिलाई है एम वेंकैया नायडू ने, क्योंकि राज्यसभा के पदेन सभापति होते हैं कौन, भारत के वाइस प्रेसिडेंट। तो वैसे अभी एनडीए की तरफ से तो नॉमिनेट है जगदीप धनखड़, लेकिन अभी तक तो वाइस प्रेसिडेंट वेंकैया नायडू जी हैं जिन्होंने पीटी उषा को शपथ दिलाई है। पीटी उषा ना इन्होंने ओलंपिक में 1984 में चौथा स्थान हासिल किया था, 1983 में इन्हें अर्जुन अवार्ड मिला है, 1985 में देश का जो चौथा हाईएस्ट सिविलियन ऑनर है पद्मश्री मिल चुका है। भारत का सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न, फिर पद्म विभूषण, फिर पद्म भूषण, लास्ट में पद्मश्री आता है, चौथा हाईएस्ट सिविलियन ऑनर। लास्ट में मैंने इंपॉर्टेंट पॉइंट रखा है, देखो राज्यसभा का उल्लेख किस आर्टिकल में है, तो ये है आर्टिकल नंबर 80 में। लोकसभा का उल्लेख है आर्टिकल 81 में। ये ना उच्च सदन होता है, उच्च सदन, और ये कभी भी भंग नहीं होती, ये स्थिर सदन होती है। तो इसमें जो 245 सदस्य होते हैं, इनमें से 12 सदस्यों को राष्ट्रपति के द्वारा नॉमिनेट किया जाता है। तो कुछ क्षेत्र होते हैं जैसे कि कला, साहित्य, ज्ञान, खेतल या सामाजिक सेवाओं में जिन्होंने अपना कंट्रीब्यूशन दिया है, ऐसे चुनिंदा व्यक्तियों को इन 12 में शामिल किया जाता है। ठीक है, लेकिन खास बात ये याद रखेंगे कि इन सांसदों के पास राष्ट्रपति चुनाव में वोट डालने का अधिकार नहीं होता। अभी जो राष्ट्रपति के चुनाव होने हैं लास्ट जुलाई में, तो ऐसे में जो ये निर्वाचित सदस्य होंगे ये राष्ट्रपति के चुनाव में वोट नहीं डाल सकेंगे। इंपॉर्टेंट लास्ट का लाइन याद रखना कि राज्यसभा के लिए मनोनीत होने वाले पहले भारतीय, पहले जो खिलाड़ी थे ये थे सचिन तेंदुलकर। ठीक है, पीटी उषा के बारे में हमने डिस्कस कर लिया। असम सरकार के द्वारा डीएसपी बनाया गया हिमा दास को। सानिया मिर्जा की यदि मैं बात करूं तो इन्होंने अभी हाल ही में संन्यास ले लिया है। और PV Sindhu badminton world federation इसमें एथलीट पैनल में शामिल हुई है पीवी सिंधु। अगला प्रश्न है, पंजाब की पटियाला कोर्ट ने मानव तस्करी केस में दलेर मेहंदी को कितने साल की सजा बरकरार रखी है? क्योंकि आठवां और नौवां क्वेश्चन मैंने रिवीजन के लिए रखा है, कल बहुत ज्यादा कुछ खास क्वेश्चन मिले नहीं, जो मिले मैंने ऐड कर लिए, है ना। तो फिजूल के क्वेश्चन पढ़ने से अच्छा है कि हम रिवीजन ही कर लें। दलेर मेहंदी ये जब अपने कॉन्सर्ट के लिए विदेश जाते थे तो इन पर आरोप लगाया गया कि ये भारत के कुछ व्यक्तियों से जो विदेश जाने में इंटरेस्टेड है उनसे पैसा लेते थे और जब ये जाते थे तो उन्हें अपने टीम का मेंबर बताते हुए विदेश ले जाते थे और अच्छा खासा पैसा वसूलते थे उनसे। तो दो साल की सजा इन पर बरकरार रखी गई है। वैसे ही पंजाब के एक प्रमुख नेता, कांग्रेस के प्रमुख नेता नवजोत सिंह सिद्धू, उन्हें तीस साल पहले पुराने रोड रेज के केस में एक साल की सजा सुनाई गई है। अभी हाल ही में भारत के भारत का ऐसा पहला राज्य बना है केरल, जहां मंकी पॉक्स का मामला ये सामने आया है। वैसे ना इसका पहला मामला उन्नीस सौ सत्तर में, मतलब आ तो गया था उन्नीस सौ अंठावन में, लेकिन ये इंसानों में देखने को नहीं मिला था। और लेकिन पहला मामला ये 1970 में पहली बार इंसानों में देखने को मिला है। शरीर पर छोटे-छोटे दाने निकल आते हैं, वही बुखार, कोरोना के कुछ लक्षण इसमें आप ऐड कर सकते हैं कि बुखार टाइप से हो जाता है इसमें, और इसका भी कोई ठोस इलाज नहीं रखा गया है। बंदरों से फैला है इसलिए इसका नाम है जो मंकी पॉक्स रखा गया। जैसे चेचक हो जाते हैं ना, तो थोड़े-थोड़े आप इस इमेज को देख करके समझ सकते हैं, कुछ ऐसा हाल होता है मंकी पॉक्स में। तो केरल में पहला मामला पाया गया है। यह भी हाल ही में निपा वायरस और एक नाइल वायरस भी सुनने को मिला था। केरल की राजधानी हो जाएगी तिरुअनंतपुरम। पिनरई विजयन यहाँ के मुख्यमंत्री हो जाएंगे, आरिफ मोहम्मद खान राज्यपाल हो जाएंगे। साइलेंट वैली पूछा जाए कहाँ है तो ये केरल में ही हो जाएगी। मयूर गुड़ ये केरल का प्रोडक्ट है जिसे जीआई टैग मिला। उत्तरी छोर से दक्षिण छोर को कनेक्ट करने के लिए यहाँ की एक परियोजना है सिल्वर लाइन प्रोजेक्ट, जो कि चर्चे में रही थी। भारत का पहला मजदूर संग्रहालय ये केरल के अलापुझा में स्थापित किया गया है।
ठीक है, और ये तो मैं आपको कई बार बता चुकी हूँ कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जो कि नीति आयोग के द्वारा रिलीज किया जाता है, इसमें केरला रहा था टॉप पर। अ, अभी महाराष्ट्र के मुंबई में ना कोरोना का एक्सी वायरल पहली बार सामने आया। अ, बिहार से चमकी बुखार हमने पढ़ा था और मध्य प्रदेश के इंदौर से ग्रीन फंगस का पहला मामला सुनने में आया था। कल मैंने आप लोगों से पूछा था कि शहर में भारत का सबसे लंबा डबल डेकर फ्लाईओवर बनाने का रिकॉर्ड बनाया है। राइट आंसर था महाराष्ट्र का नागपुर, जिसे आप संतरा नगरी के नाम से जानते हैं। अगला प्रश्न इतिहास में, किस देश ने भारत को सीमेंट निर्यात शुरू किया है? आंसर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। पीडीएफ के लिए आप मुझे टेलीग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you so much.